नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel daily GK quiz में। दोस्तों, आज जीके टेस्ट सीरीज को आगे बढ़ाते हुए हम लोग बात करेंगे सेट 8 की। अगर आप दोस्तों किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। पूरे ध्यान से देखा कीजिए वीडियो को। वीडियो से आपका स्टैटिक जीके बहुत ही मजबूत होता है। और दोस्तों, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण है? जो विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण है वो है हम्पी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत के किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से आगरा में स्थानांतरित की थी? तो वो था सिकंदर लोदी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा सूफी संप्रदाय सर्वाधिक रूढ़िवादी था? तो वो था नक्शबंदी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक भारत में किस शासक के शासनकाल में भारत आया था? तो वो जब भारत आया था उस समय शासन था देवराय टू का। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, तैमूर लंग ने किस वर्ष में भारत पर आक्रमण किया? तो तैमूर लंग ने भारत पर तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में आक्रमण किया था। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है, रुपया नामक नया सिक्का पहली बार किसने जारी किया? तो रुपया नामक नया सिक्का जो जारी किए थे वो थे शेरशाह सूरी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाया था? तो वो भी बनवाए थे शेरशाह सूरी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, ताजमहल किसके द्वारा बनवाया गया था? दोस्तों आप सबको ही भी पता होगा ताजमहल किसके द्वारा बनवाया गया था। तो वो बनवाया गया था शाहजहां के द्वारा और अपनी बीवी मुमताज महल की याद में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, जब राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के पद पर कोई भी कार्यरत न हो तब उनके रिक्त स्थान पर राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्यरत होगा? तो उस समय कार्यरत होगा भारत का मुख्य न्यायाधीश। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति हैं। तो जो भारत के राष्ट्रपति हैं वो हैं देश के प्रमुख। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार आपात स्थिति घोषित करने का अधिकार किसको है? भारतीय संविधान के अनुसार आपात स्थिति की घोषणा सिर्फ राष्ट्रपति कर सकता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है? तो वो जो दिलाते हैं वो है राष्ट्रपति। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री के अतिरिक्त केंद्रीय मंत्रिमंडल के अन्य मंत्रियों की नियुक्ति निम्नलिखित में से कौन करता है? तो वो भी जो करता है वो है राष्ट्रपति। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत के उपराष्ट्रपति के पदेन अध्यक्ष भी हैं, तो वो है राज्यसभा के। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित होने की न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो वो है पैंतीस वर्ष। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसमें भारत के संबंध में अलबरूनी का वृत्तांत है? तो वो है किताबुल हिंद में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, कुवत उल मस्जिद में स्थित लौह स्तंभ किस शहर में है? तो वो है दिल्ली में। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है, निम्नलिखित दिल्ली के सुल्तानों में से किसने उत्तर भारत में कई शहरों की स्थापना की? तो वो किया था फिरोज शाह तुगलक ने। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, इल्तुतमिश के शासनकाल में सल्तनत सल्तनत की राजधानी निम्नलिखित में से कौन थी? तो इल्तुतमिश के समय में सल्तनत की जो राजधानी थी वो थी दिल्ली। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो बहमनी साम्राज्य का संस्थापक जो था वो था हसन गंगू। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है, चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया? तो चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर जब आक्रमण किया उस समय शासन था इल्तुतमिश का। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई? तो वो जो अधिनियम आया था वो था भारत सरकार अधिनियम 1909। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, संविधान सभा का सदस्य कौन नहीं था? तो मैंने इसका जवाब पिछले वीडियो में भी बताया था।
वो नहीं थे महात्मा गांधी, संविधान सभा के सदस्य नहीं थे। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है, भारत की संविधान सभा की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तो भारत की संविधान की सभा की पहली बैठक जो थी उसकी अध्यक्षता किए थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस भाग में नगरपालिका नगरपालिकाओं के बारे में बताया गया है? भारतीय संविधान के जिस भाग में नगरपालिका के बारे में बताया गया है वो है भाग नाइन ए। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? तो केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है भाग आठ। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान ने भारत को किस प्रकार वर्णित किया? भारतीय संविधान ने भारत को जो वर्णित किया वो एक राज्यों का संघ में वर्णित किया। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत को एक गणराज्य मुख्य रूप से इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ राज्याध्यक्ष का चुनाव होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है, दुनिया के निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय संविधान में राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत की संकल्पना को अंगीकार किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और अनेक सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछा गया है। जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है वो लिया गया है आयरलैंड से। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, टोडरमल किस मुगल शासक का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे? जो टोडरमल थे वो अकबर के राजस्व मंत्री थे। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like, comment, share and subscribe करना ना भूलें। Thank you.